चलिए शुरुबात करते हैं दो तस्वीरों के साथ पहली तस्वीर उत्तर प्रदेश के नौईडा से सामने आई है जहाँ पर पुलिस बीज़ेपी नेताब ब्रिशपाल तेवतिया पर हुए हमले की जाज के लिए यूपी एंसियार के सो थाना इलाकों की खाक चान रही है पुलिस बीज़ेपी नेता ब्रिशपाल तेवतिया पर हुए हमले के केस में पुलिस ने 66 घंटे की जाज के बाद एक शक्स को डिटेन किया है पुलिस ने आरोपी मनोज के एक करीबी रिश्टदार संसार सिंग को दब हुचा है संसार सिंग ने पुछताज में कबूल किया है कि उसने ब्रिशपाल तेवतिया पर हमला करने के लिए शूटर उपलब्ध कराये थे संसार सिंग से मिली जानकारी के बाद शूटर्स की तलाश में पुलिस मेरेट पहुची लेकिन पुलिस के पहुचने से पहले ही शूटर फरार हो गया संसार सिंग से पूछताच में खुलासा हुआ है कि इस गैंग के तारदेश के कई बड़े अपरादियों से जुड़े हैं और इस गैंग के पास AK-47 और AK-56 जैसे खतरनाग हतियार है तो एक बड़ा अकलूप पुलिस को मिल चुका है जिसरों से डीटेन किया गया है मनोज के करीबी रिशिदार को और उसने माना है कि शूटर्स उसी ने मुहिया करायते संसार सिंग जिसे डीटेन किया गया है लगबग 66 घंटे के बाद पुलिस के हाथ इस पूरे मामले में एक बड़ा सुराग लगा है अनुराग चुड़ा हमारे साथ जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी देने के लिए अनुराग ये कहीं कि बहुत वक्त जरूर लग गया लेकिन अब जो सुराग मिला है पु रखती है ये मनोच का एक करीबी रिष्टदार है और ये बहुत भी जानता था कि जो शूटर्स थे वो कहां से आये थे और उन शूटर्स को दिलाने में इसकी एहम भूमिकाती है ऐसा पुलिस सूत्रों के हवाले से जानकारी मुझे मिली है हाला कि अपचारिक तोर पर गटना का अंजम देने वाले वो पुलिस के हते नहीं चड़े हैं जाहिर तोर पर जो बदमाशों का नेटवर्क है वो भी पुलिस के नेटवर्क से तेज है जैसे जैसे पुलिस जा रही है वैसे वैसे पुलिस को बदा चलता है कि बदमाश पुलिस के पहुंचने से पहले है इनके पास एक एक 47 तो है ही इस बात का खुलासा हो चुका है लेकिन एक 56 भी इनके पास है स्टेयीफ के कुछ अधिकारी से मेरी बात हुए थी तो उनों ने बताया कि जब जो बरामद हतियार इनके पास से भरामद हुए थे उसमें जो जो लेक एक जो एक 4.7 और एक चपन जैसी खतरनाक राइफल आ गई जो पूरी तरह से प्रति बंदित है ये हतियार या तो पुलिस के पास होते हैं, या आतेगमादियों के पास इस तरह के हतियार पाए जाते हैं फिलहाल पुलिस की करिब जो 200 टीमे हैं वो अलग-अलग दिशाओं में छापेमारी कर रही है लेकिन सबसे एहम बात यही है पुलिस के लिए कि एक जो कड़ी से कड़ी जोड़ कर पुलिस इस केस को सुल जाने का प्रियास कर रही थी तो एक कड़ी मिल चुकी है और जो संसार सिंग नाम का रहती है कि यह जो संसार सिंग है यह किस तुरी किसे कनेक्टेट था मनोस से इसने कहा से शूटर्स को बुलाया था इसके पीछे का क्या मकसद था कौन-कौन इसके नेट्वर्क में है लेकिन इस बीच ब्रिचपाल तेवतिया की हालत कैसी है यह भी जरा दर्शकों को बता दे नौइडा की फोर्टिस इस्पिताल में भरती है वो उनकी हालत अभी नाजुक बनी हुई है तेवतिया को आईस्यू में रखा गया है वेंटिलेटर पर है वो डॉक्टर सी तीन लगतार उनकी हालत पर नजर मनाये हुए है तो बीते गुरुवार की शाम गासियाबाद के मुराद नगर में तेवतिया की स्यूवी गाड़ी परे की 47 से 100 राउंड गोलियां वर्साई गए थी तेवतिया पर हमली की जाज कर रही पुलिस ने जाज का दाइरा और बढ़ा दिया तो तेवतिया के हमलावरों को पकड़ने के लिए पुलिस की 10 टीम में बनाई गई ग गौतम बुद्धिनगर, गाजियबाद, बागपद, दुलन चेहर और मेरट पुलिस समेट, स्चेफ बदमाशों की तलाश में चुटी हैं। पश्मी, यूपी और एंसीयार के करीब 100 थाना श्रेतरों में दबिश दी जा रही है। इसको रात के वक्त पुलिस ने अपने यरासत में लिया था और शुरुवाती दौर में ये बात कबूली है कि ये शूटर को जानता था, शूटर कहां से आए, किसने बुलाए, ये सारी बात इसने शुरुवाती दौर में पूस्ताश की कबूली है। लेकिन पुलिस का मान कि जो पूरा गैंग है वो पुलिस की शिकंजे में होगा और जो एक फुटी सेवन जो अभी तक पुलिस के लिए उस मामले को सुल जाना टेड़ी खीर बना हुआ है कि एक फुटी सेवन इस गैंग के पास कहां से आई यह अभी तक पुलिस नहीं जान पाई है एक बड़ा ग यांगमार का खत्रा पश्चम यूपी में बना रहे हैं कि लगता डॉक्टर्स मॉनिटर कर रहे हैं ब्रिशपाल तेवतिया की हालत को वेंटिलीटर पर हैं वह अभी क्या कुछ बताया जा रहा है कि क्या इस्थिति हैं देखिए उनके जितने ऑपरेशन श्वेता होने थे कल तमाम ओपरेशन हो गए लेकिन जो डॉक्टर के सामने सबसे बड़ी दिक्कत थी कि घटना के बाद ब्रशपाल तेवतिया का ब्लड बहुत बह गया था उनको फिर बाद में ब्लड चड़ाया गया लेकिन ब्लड चड़ने के बाद एकदम से बॉड़ी एकसेप नहीं करती तो वो सबसे जादा परिशानी आ रही थी इसके लाबा उनकी बॉड़ी में जो गन शॉर्स थे उनसे मल्टीपर इंज्री हो गई थी जिसकी वज़े से उनकी हालत और ज्यादा नाजुक हो गई है डॉक्टर ने कहा है कि उनके लिए 24 घंटे बहुत महत्पूर होंगे उन अपडेट हम आपसे लेते रहेंगे जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धनेवाग तो गाजियाबाग में बीजेपी नेता ब्रिशपाल तेवतिया पर हुए हमले के केस में आरोपियों के गिरफतारी के लिए पुलिस ने दिन रात एक कर दिया है तो दूसरी तरह पुर्जोन के आईज़ी जकी एहमत खुद इस वर्कशॉप में मौजूद थे तो आईज़ी पुलिस वालों को सतरकता का पार्ट पढ़ा रहे थे लेकिन पुलिस वाले वर्कशॉप में सोते नजर आए तो कैसे एलर्ट रहा जाए ये बताय जा रहा था लेकिन कितने एलर्ट इस दोरान थे पुलिस वाले इन तस्वीरों में ही देखता है ये यूपी की जाबाज पुलिस है हर पल चाक चोबंद रहने का दाबा करने वाली पुलिस यहां हॉल में जब पुलिस वाले इतने सावधान है तो मैदानी ड्यूटी में क्या हर होता होगा यूपी में आम आदमी की सुरक्षा इन ही पुलिस वालों के जिम्मे है यूपी पुलिस को शर्मसार करने वाली ये तस्वीरें कानपूर से आई है बुलन शहर में कैंग रेब की वारदात के बाद कानून विवस्था पर सवाल उठे तो यूपी पुलिस के आलाधिकारियों ने सभी जोनों में पुलिस वालों को वर्क्शॉप करने का फर्मान सुनाया था कानपुर में भी पुलिस वालों को महिला सुरक्शा पर जागरुप करने के लिए वर्क्शॉप हो रही थी जीले भरके पुलिस वाले यहां पहुँचे थे आलाधिकारी मंच पर मौजूद थे अधिकारी पुलिस वालों को महिला सुरक्शा का मंत्र दे रहे थे लेकिन खचाखच भरे हॉल में बैठे इन पुलिस वालों को देखिए मंच पर बैठे अधिकारियों को गुमान था कि पुलिस वाले उनकी हर बात को सुन रहे हैं समझ रहे हैं लेकिन इन तस्वीरों को देखिए देखिए कैसे वर्क्शॉप में पुलिस वाले जबकी ले रहे हैं अपनी नीद पूरी कर रहे हैं एक दो नहीं ऐसे कई पुलिस वाले थे जो वर्क्शॉप में अपनी नीद पूरी कर रहे थे शायद इन पुलिस वालों को महला सुरक्षा जैसे संवेदंशील मुद्दे से कोई लेना देना नहीं महला सुरक्षा के मुद्दे पर महला पुलिस गर्मी कितनी संवेदंशील थीं इसकी बांगी ये तस्वीरे हैं देखिए कोई मोबाइल पर गेम खेल रहा है तो कोई अपने दोस्तों की फोटो को निहार रहा है सोचिए अगर अधिकारियों के सामने पुलिस वाले इतनी संजित भी दिखा रहे हैं तो मैदान में क्या करते होंगे ऐसे ही लापरवाः पुलिस वालों को जगाने के लिए सूबे की सरकार ने सभी जिलों में महिला सुरक्षा पर वर्क्शॉप करने का आदेश दिया है सोचिए आखिर इस वर्क्शॉप का क्या फाइदा सवाल ये कि अगर पुलिस वालों का रवया ऐसा ही रहा तो क्या जमीन पर महिलाओं की सुरक्षा हो पाएगी सवाल ये भी कि क्या मंच पर अफसरों ने पुलिस वालों की ये कर्टूद नोटिस की और सवाल ये क्या ऐसे लापरवाः पुलिस वालों पर कोई कारवाई होगी ये सवाल बड़ा इसलिए है क्योंकि इन पुलिस वालों के भरों से सुवे की सुरक्षा विवस्था है और यही पुलिस वाले अपने अधिकारियों के सामने ही सोते और गेम खेलते नजर आए आर्यन अकरवाल इंडिया 24-7 कानपूर